हेलो गाइज, मैं हूँ आमेद, और भाई हमारी जो गाड़िया होती है वो दोड़ती है टायर्स के उपर, और जो टायर्स होते हैं उनके अंदर भरी होती है हवा, यानि कि हवा के दमपर जो टायर है वो चलता है, और आज हम लोगों के दिमाग में आया कि भाई आगर इसके हमारी कार के टायर्स होते हैं, उनमें 32, 40, 30 से 40 PSI की जो हवा है वो भरी होती है, 30 से 40 प्रेशर होता है, लेकिन हमने सोचा कि अगर प्रेशर को कम कर दिया जाए, कितना कम, हमने सोचा कि अगर प्रेशर को 0 PSI कर दिया जाए, यानि कि कुल में लागर बात ये है कि अगर टा को खराब कर सकता है, आपके रिम को खराब कर सकता है, आपकी गारी को खराब कर सकता है, आपके गारी पलट भी सकती है, कुछ भी हो सकता है, this is very dangerous, please do not try this experiment, लेकिन आप लोग इस वीडियो के लिए like का बटन जरू से दबा देना, तो फटा बट्चिस, शुरू करते हैं अब तूल लगा रहा हूं और इसको दबा दे रहा हूं पर इसी जो हवा है तो खाली हो जाएगी इतना ही सिंपल है लेकि यह जरूर है कि जो टायर है वो खराब होने वाल है बट हमने जान बूज के इसके अंदर एक थोड़ा हलका टायर डाले क्योंकि अगर हम इसमें नया टायर लगाएंगे न वह सकता उतना मजा नहीं आए और साथ में यहां पर नुक्सान भी नहीं होगा वारा टायर नहीं खराब होगा है क्या बाट है यहां पर मैंने इसका या जो बाल ठाना इसको इस तूल से खोल करके निखाल लिया और देखो पूरी हवा जो एकदम से खाली ह बग गया यारी एकदम से निकल के मैं शूचे यह क्या हुआ तो अब जो है गाड़ी को करते हैं स्टार्ट इसको आप रखो और अब देखते हैं क्या होते हैं इसको समाल के रखना नहीं तो जो टायर है वो दूसरा डालेंगे नहीं यार दूसरे टायर में तो ट्यूबी जिए ते हैं जो गाड़ी है वो जुग गई है यार गाड़ी आगे से जुग गई है क्योंकि जो टायर है उसका तेको बिल्कुल भी एकदम वो दब गया है वैं अगर गाड़ी को काफी दम लगाना पड़ रहा है खीचने के लिए भी और देखो टायर है वो एकदम छिपक के चल रहा है इससे ओं आ हो लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं इसको ना कर पा रहा हूं मैं जो है एकदम ठीक से गाड़ी को चला पा कर रहा रहा तो आजिए को पिर से हम बीना हवा की जो गाड़ी उसको ले करके आ गए है और यार जो टायर है न वह एक्टम जो है चिपका हुआ है जवीन से थोड़ा सा रफतार बढ़ाते कैमरा को ऐसे रखो और देखते हैं कि क्या होता है अब यार जो गाड़ी है न भाई वो ऐसे जुकी हुई है एक साइड और यहाँ पर यार सेफटी जो है वो भी ज़रूरी है तो यहाँ पर सीट बैड लगा लेते हैं एकदम 5-7 की स्पीड पर चल रहा हम लोग थोड़ी सी रफ्तार बढ़ाते हैं और देखते क्या होता है ब कि अवे यार जो टायर है उसमें एसे बड़ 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 की आवाज आ रही है कंटीन्यू जो है खड़ा-खड़ा-खड़ा ओर यह बहुत तेज आवाज आ रही अंदर और गाडी कंटीन्यू जुकी हुई है एक साइड में मतलब गाड़ी ऐसे नहीं है गाड़ वैसे हो के चल रही है लेकिन यार चल रही है लगबग हम एक किलोमेटर के असपास चल चुके हैं यहाँ पर गुमाव है देखते कैसी कटती है ठीक है ऐसा कोई दिक्कत नहीं आ रही है इन पर्टिकुलर और पता गाड़ी को जो पावर है वो जादा लगानी पड़ रही ह है जैसे मतलब मैं रेस छोड़ता हूं ना गाड़ी अपने ब्रेक सा मानती है क्योंकि जो फ्रिक्शन है वो कुछ जादा ही हो जा रहा है कर दो कि अधिक्त नहीं आरी बड़ी आसे घूम जा रही है गाड़ी लेकिन बस आवाज आरी है भेंकर भेंकर भाईया रूक और रूक और रूक और रूक और इसमेल आ रही है अभे यार गाई इसमें जो है बहुत तेज मेरे को श्मेल आ रही है यार जा हुआ है यहां पर वह इतना जादा गरम हो रखाय यहां पर अधिनैसा कैसे हो गया अभे यार जो टायर है वह है हावास भी आ देखो यहार कालना कामरे अवास तूनेगी इसमें देखो यार गाई इसमें से जो हवा है वो डेफिनेटली यहां पर लीक हो रही है देख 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 गाड़ी कैसे जुप के चल रही हो थोड़ा सा गड़ा आतास में तो पूरी कुछ जाती है अबे जल गया यार ऑगाइज यहां पर जो टायर है उसकी हालत देखो दूआ निकल रही है और गाइस देखो यार एक बार यह जो टायर है यहां से फट चुका इसमें छेद हो गया है देखो एक बार और यह एकदम गरम है फिलाल देखो देखो यह टुकड़े इसमें से गिर रहे हैं टूट टूट के टायर की अबे यह क्या है टूब और इसके अंदर देखो इसके अंदर किस तरीके का च्रा है तो भाई इतरा खतरनाक होता है बिरा हवा के टायर चलाना लेकिन अभी मजा नहीं आया है अभी तो और चलेगा यह तोड़ा बहुत उसके बाद में देखेंगे यह बार देखो यहां पर पूरे में जो है देखो छेद हो गए हैं यह काफी जादा गरमें तो और चलाते हैं इसको चलो तो भाई अब है यार ओशिट गाइज इत्ति गंदी हालत हो गई इसकी एक बार देखो अब है यार भाई मेरे पास पता है बोलने के लिए कुछ नहीं है काम करते हैं थोड़ा इसको और आगे चलते हैं यहां पर बहुत ज़्यादा शोर शराब है फिर आपको दिखाते हैं अब यार गाइज अब यार गाइज एक बार जारा हालत देखो यह कैसे खुल गया वही इसको बंद करो जारा यहां पर आप लोग एक बार अब यार भाई अभी तक पता मेरा पूरा शरीर ऐसे ऐसे जिल रहा है ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ जंपिंग जैसा कुछ लग गया इसकी जो ट्यूब है ना वो रस्ते में गिर गई थी हमने उठा के रखी है और आप लोग देखो जरा कि यह गाड़ी की ट्यूब है जो की सही थी पहले और अब इसके कितने टुकड़े तो पदा नहीं कहां गिर गए होंगे और आप लोग देखो क्या हाल हो गया और भॉई फट गया पूरा टायर देखो पूरी तरीके से जो है टायर की हालत और बहुत जादा गरमे देखो हालत खराब हो रखी है तो गाईज कुल मिलागर के बात यह है कि अपनी गाड़ी को बिना हवा के कभी भी मत चलाना नहीं तो यह हाल हो जाएगा हो सकता इतना बु में जो है टायर थोड़ा थोड़ा कटने लगा था लेकिन अब जाकर के टायर पूरी तरीके से एक दम फट चुका है देखो अब यार इसमें वायर निकल गए देखो यह जो स्टील के वायर से लोहे के वायर से ना और यह हाथ में भी लग रहे है और गाईस टूब का चीज थी और खतरनाग का मतलब है कि देखने में इतना खतरनाग लग रहे हमने जो है सारी चीज एकदम सेफटी के साथ में करी थी और हमारा करो ऐसा गलती तो अगर आपको मजाए इस वीडियो में लाइक ठोक देना जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही और मस्तमस वीडियो के लिए तो चलो फिर मिलते हैं के लिए वीडियो में दब तक के लिए नमस्कार बाइबाए